नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। बहुत ही मज़ेदार, पावरफुल, वैल्यूबल वीडियो है आप सभी के लिए। लाइफ चेंजिंग भी हो सकती है बहुत से लोगों के लिए, बहुत से लोगों का दिमाग भी खुल सकता है। तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा क्योंकि आपकी ये लाइफ को आगे ले जाएगी हर तरीके से। जी हाँ, एक तरीके से नहीं, हर तरीके से। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि एक चुप आदमी सबको हराता है। इंग्लिश में लिखा हुआ है the idea that a quiet person, एक चुप आदमी सबको हराता है। ये एक सामान्य सी बात है, कहा जाता है कि एक चुप आदमी सबको हराता है। भाई ये हमारे उत्तर भारत में तो बहुत कहावत है कि एक चुप आदमी सौ को हराता है। कैसे हराता है भाई? ऐसे ही फालतू में ही, <laughs> मतलब हवा हवाई। तो कॉमन बिलीफ है, मतलब उसका अपना एक मतलब है कि जब लड़ाई झगड़ा फालतू की बहस आ रही हो तो फिर वहाँ चुप हो जाना चाहिए, वो सिचुएशन अलग है। बट लाइक यहाँ पे बात हो रही है भैया बातचीत की, <clears throat> बातचीत हो रही है, बढ़िया मुद्दों पे बातचीत हो रही है, सही तरीके से बातचीत हो रही है, डिस्कशन हो रहा है, बड़े लेवल की बातचीत हो रही है और एक आदमी चुप ही बैठा है तो क्या हो जाएगा, वो क्या उखाड़ लेगा? कुछ नहीं। नरेंद्र मोदी भाषण ही नहीं देते, चुप रहते स्टेज पे जाके तो जीत जाते चुनाव। भाई साहब कोई मतलब ही नहीं बनता है। तो ये जो बकवास बात है ना कि चुप आदमी सौ को हराता है, ये तो बकवास है। तो अपने दिमाग में अगर कोई गिल्ट रही हो कि भाई मैं चुप नहीं रहता हूँ, सौ को नहीं हराता हूँ, तो एक गिल्ट निकाल देना, ऐसा वैसा कुछ नहीं है, राइट। बट चुप आदमी क्या है ना, कई बार बहसबाजी हो रही है अननेसेसरी की, कोई सुन नहीं रहा है और आपके बोलने से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, तो ऐसी स्थिति में आपको चुप रहना चाहिए। कहने का मतलब है आपको शांत और पता होना चाहिए कि मैं क्या बोल रहा हूँ, कब बोल रहा हूँ, किस बात का क्या फ़र्क पड़ेगा, पता होना चाहिए। आप गुस्सा भी कर रहे हो ना तो आपको पता होना चाहिए कि मैं गुस्सा कर रहा हूँ, आसपास कोई ऐसा पार्टी नहीं है जो मेरे को लपेट दे, कोई ऐसी सिचुएशन नहीं है कि जहाँ मैं लूज़ कर जाऊँ, ऐसी जगह पे गुस्सा कर सकते हो। बट आपको अगर ये गलतफहमी है कि मैं गुस्सा करूँगा और मतलब आपको अंदाज़ा नहीं है कि सामने वाला लपेट देगा आपको, तो ऐसी सिचुएशन में गुस्सा नहीं करना चाहिए। तो आप फिर आप ना बहक गए, बहकना नहीं है। Calm and composed person who listens carefully, ध्यान से सुनता है सामने वाले की बात को और फिर अपनी बात विचार के साथ रखता है, राइट। इस तरीके से कि सामने वाले उसकी बात को मान जाएं, राजी हो जाएं, इस तरीके से अपनी बात जो है रखी जाती है, right. Active listening, quiet individuals tend to listen more attentively. तो शांत होते हैं, वही तो सुनेंगे। तो सुनने के लिए आपको शांत रहना पड़ेगा, चुपचाप रहना पड़ेगा। समझिए सामने वाला कह क्या रहा है। जब तक आप सामने वाले को समझेंगे नहीं तो उनको विचार पूर्वक अपना जवाब नहीं दे पाएंगे, राइट।
समझना, सुनना बहुत ज़रूरी है। इसमें ज़्यादा कुछ कहने के लिए नहीं है। सुनिए, लोग आपको पसंद करने लगेंगे जब आप उनकी बात को सुनेंगे। मेरी भी बात सुनिए, मैं आपको पसंद करने लगूंगा, मैं आपकी बात सुनूंगा, आप मुझे पसंद करने लगेंगे। इंग्लिश में कहा जाता है गिव सम वन ईयर, किसी को कान दे दो। और किसी को कान दे दो मतलब उसकी बात सुनो। कई बार लोगों के अंदर भरे होते हैं लोग, तो उन भरे हुए लोगों को आप सुन लोगे तो वो हल्के हो जाएंगे। सो डियर फ्रेंड, सुनना बहुत ज़रूरी है और शांत होकर सुनना बहुत ज़रूरी है। और जब मैं कह रहा हूँ शांत होकर सुनने का मतलब पता है क्या आपको? शांत होकर सुनने का मतलब है कि आप अपने दिमाग में कोई विचार मत लेकर आइए। जब सामने वाला कोई बात कह रहा हूँ तो न्यूट्रल गियर में सुनिए। पहले से ही मान के बैठ जाओ आपकी ये आदमी बेवकूफ़ है, यह आदमी ये चाहता है, ये आदमी तो ऐसा है, तो फिर जब वो कुछ भी कहेगा तो वो आपको प्रॉपरली समझ में नहीं आएगा, क्योंकि आप उसके बारे में कुछ भी पहले से ही सोच के बैठे हो। परसेप्शन कहते हैं उसको। तो शांत सुनो, ज़ीरो कर लो अपने आप को, सामने वाले को सुनो, फिर अपनी सोच को और उसके विचारों को मिलाओ, समझो, फिर एक बढ़िया सा अपने फ़ायदे का उसके फ़ायदे का केस बनाओ, जिसे बोलते हैं स्ट्रॉन्गर केस। दोनों के फ़ायदे का होना चाहिए, राइट। <clears throat> कंट्रोल ऑफ इमोशंस। आजकल क्या होता है कि आजकल की सोसाइटी में क्या मतलब हमेशा से ही होता होगा ऐसा, तो कुछ लोग ऐसे होते हैं, सब लोगों का अपना बातचीत का लेवल होता है, बट कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ऐसे ऐसे सॉफ्ट बदतमीजियां करते हैं कि आपको गुस्सा आ ही जाता है। आप कहते हैं यार क्या बेवकूफ़ी की बात कर रहा है, तो वो उसकी स्ट्रेटजी भी होती है सामने वाले की। कई बार वो बेवकूफ़ी की बात करे और आपको गुस्सा आए। ऐसी स्थिति में आपको कंट्रोल ऑफ इमोशंस रखना ज़रूरी है। तो वहाँ शांत रहिए, क्योंकि वो सामने वाला आपको भड़का रहा है। तो quiet individuals may have better control over their emotions during an argument, which can prevent the discussion from becoming too heated and uh, unproductive. Emotional outbursts can detract from the quality of the argument and make it harder to win over the other party. तो बहसबाजी से कोई फ़ायदा नहीं होता, कोई कंक्लूजन नहीं निकलता, जब तक कि आप दबंग पार्टी ना हो। आप दबंग पार्टी हैं तो फिर बहसबाजी करने की जरूरत ही नहीं है, लोग आपसे डरते हैं। पर वहाँ पे भी अगर आपको लॉन्ग टर्म चलना है, दबंग पार्टी बेशक है आप, लॉन्ग टर्म चलना है, तो वहाँ भी आपको थोड़ा सा अपने इमोशंस को कंट्रोल करना है। लोगों को अपना फ़ैन बना के ज़्यादा दिनों तक चलेगी गाड़ी आपकी, और लोगों को अगर आप अपने आप से गुस्सा कर देंगे तो आपकी जो गाड़ी है लाइफ की सक्सेसफुल हैप्पीनेस के साथ वो कम दिन चलेगी। तो गाड़ी ज़्यादा दिन चलानी है तो इमोशंस पर कंट्रोल रखिए, शांत भी रहिए और सुनिए लोगों को, और फिर थॉटफुल रिस्पॉन्सेज दीजिए। Quiet people often take more time to formulate their responses. Time लेते हैं, शांत लोग टाइम लेते हैं, बहुत सोच समझकर बहुत सटीक जवाब देते हैं।
ऐसा नहीं अचानक से कुछ भी बोला और मैं तुरंत जवाब दे रहा हूँ, तुरंत जवाब दे रहा हूँ, बिना सोचे समझे जवाब दे रहा हूँ। मैं सुन ही इसलिए रहा हूँ कि जवाब दे दूँ, मैं जवाब देने के लिए सुन रहा हूँ, मैं समझने के लिए नहीं सुन रहा हूँ। तो मुझे अब सुनना है समझने के लिए, राइट? बहुत सारे लोग आप में से वीडियो देख रहे होंगे, सुनील कैसा बोल रहा है इस चीज़ के लिए, इस चीज़ के लिए वीडियो नहीं देख रहे होंगे कि ये कह क्या रहा है, इससे हम क्या सीख सकते हैं, हमारे जीवन में क्या परिवर्तन आ सकता है, राइट? तो अगर हज़ार लोग इस वीडियो को देखेंगे तो हज़ारों लोगों का थोड़ा-थोड़ा अलग रहेगा फंडा, बट मुझे <clears throat> सबको रिस्पेक्ट करना है। मुझे ये समझना है कि दुनिया में सब तरह के लोग होते हैं भाई, सबको एक तराजू में नहीं तोल सकते अपन, राइट और wrong? <clears throat> Perception of confidence. A quiet and composed demeanor can make an individual appear more confident and self-assured. This can be appealing to others and make them more likely to consider the quiet person point of view. ये, ये मैंने देखा है बहसबाजी में कि कोई आदमी बिल्कुल शांत बैठा होता है, बिल्कुल कॉन्फिडेंट बैठा होता है और उसको नॉलेज भी होती है, उसने पहले भी प्रूव किया होता है और वो बिना मतलब के नहीं बोलता बार बार। तो ऐसे बंदे की जो बात है वो बहुत ज़्यादा सुनी जाती है और उसकी बात में वजन होता है, भारी होती है उसकी बात। दो, दो, सन 2000 में एक मूवी आई थी हद कर दिया आपने, उसमें सतीश कौशिक कहता है कि भाई मेरा वजन ज़्यादा है तो मेरी बात का वजन ज़्यादा होगा। नहीं नहीं, आप, आपकी बात का ही वजन ज़्यादा होना चाहिए, भारी भरकम बात होनी चाहिए, तो वहीं पर बोलना चाहिए जहां आपकी बात को वैल्यू किया जाए। जब तक आपको लग रहा है कोई सुनने को तैयार ही नहीं है तो वहाँ क्या बोलना भाई, वो तो फिर भैंस के आगे बीन बजाना है, तो बोलिए मत वहाँ पे, वहाँ बोलने का कोई मतलब बनता नहीं है माय डियर फ्रेंड्स, राइट? वहाँ अपने मन में ड्रम बजाइए और खुश रहिए, वहाँ बोलने का कोई मतलब नहीं है। However, it is important to note that being quiet alone is not a guarantee. शांत रहते हैं आप, अकेले रहते हैं, इस बात की गारंटी नहीं कि आप शर्त, जो आर्ग्यूमेंट है, जो बहस है, वो जीत जाएंगे। बिना बोले बहस कैसे जीत जाओगे? बिना बोले बहस नहीं जीत सकते आप, बिना बोले बहस को अवॉइड कर सकते हो। बहस में तो बोलना ही पड़ेगा, तथ्य दिखाने पड़ेंगे, शो करना पड़ेगा, काबिलियत दिखानी पड़ेगी, राइट? आपको एविडेंस देना पड़ेगा, साफ तरीके से बात करनी पड़ेगी, क्लैरिटी ऑफ कम्युनिकेशन, और अपनी इच्छा दिखानी पड़ेगी कि मैं बात करने के लिए तैयार हूं। बहुत सारे लोग पता क्या कहते हैं, यार तुम बहस मत करो। यहां पर कई बार हो सकता है कि सामने वाला बहस कर रहा हो तो कह देते हैं बहस मत करो, बट कई बार कोई आदमी अगर ये कहता है कि बहस मत करो तो उस आदमी के पास कई बार जवाब नहीं होता और वो आपसे कहता है बहस मत करो।
तो वो सिचुएशन भी होती है। तो जब वो आपसे कह रहा है कि बहस मत करो, इसका मतलब है कि वो आपकी बात समझने को तैयार ही नहीं है। और जब वो आपकी बात समझने को तैयार है ही नहीं, तो फिर अपनी बात क्या कहनी, तो फिर वैसे ही चुप हो जाओ, उसको ज़बरदस्ती मत समझाओ। उसने अपना माइंड बना लिया है कि वो आपकी बात ना समझेगा, ना सुनेगा, ना कंसिडर करेगा, कुछ नहीं, तो उसकी बात को छोड़ो। फिर वहाँ अपनी बात कहो मत, अपनी बात वहीं कहिए जहाँ आपको लगता है कि भाई सुनी भी जाएगी और समझी भी जाएगी। बहुत सारी सिचुएशन में आप असर्टिव हो सकते हैं, स्पीकिंग अप विद कॉन्फिडेंस, अपनी बात जो है आपके मन में वो कहिए। बहुत सारी सिचुएशंस में तो आपको फ़ायदा हो सकता है, वो इफेक्टिव हो सकता है। जब आर्ग्यूमेंट हो रही हो, इतना तो आप कह सकते हैं कि देखिए भाई साहब, ना तो आप मेरी बात सुनने को तैयार हैं, ना समझने को तैयार हैं, तो मैं अपनी वाणी को यहीं पर विराम देता हूँ। वहाँ ज़बरदस्ती बनवाने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो जो आप एंड की बात बोल रहे हैं, माफ़ी भी मांग सकते हैं आप, भाई I am really sorry, आप ना तो मेरी बात समझ रहे हैं ना सुन रहे हैं, तो फिर बोलने का कोई फ़ायदा बनता नहीं है, राइट। तो आपकी अपनी स्टाइल हो सकती है, सब कुछ हो सकता है, बट आपको असर्टिव होना ज़रूरी है। असर्टिव मैं आपको दोबारा से बताता हूँ, अपनी बात कहनी चाहिए। अगर आपके दिमाग में कोई बात है तो अपनी बात ज़रूर कहनी चाहिए, और उसके लिए भी सही समय सही मौका देखकर अपनी बात कहनी ज़रूर चाहिए। अगर आप अपनी बात नहीं कहेंगे, दिमाग में कुछ ना कुछ चलता रहेगा, तो बहुत गड़बड़ होगी, उसके रिजल्ट्स बहुत बुरे आएंगे। अपनी बात कहनी चाहिए, that is the point here. Being assertive माने होता है अपनी बात पूरे कॉन्फिडेंस के साथ कहनी चाहिए। गलती होगी तो होगी, जो होगा सो होगा, सीखेंगे। अगर आप सीखना नहीं चाहते और हर समय परफेक्ट बनना चाहते हैं तो भगवान हो जाएंगे आप। भगवान मत बनिए, okay. Awesome. Dialogue can improve things. अभी तक हमने चर्चा करी थी कि शांत रहना है कि नहीं रहना है। तो शांत रहने से आप बहस, अननेसेसरी की बहस को अवॉइड कर सकते हैं, जहाँ झगड़ा हो जाए या कोई सुन ही नहीं रहा है। बट अब उल्टा, अब बोलना शुरू कीजिए। बोलना माने डायलॉग, बातचीत कीजिए। बातचीत से स्थिति सुधर सकती है। अगर बातचीत नहीं की तो स्थिति खराब हो जाएगी। इजराइल और हमास के बीच में बातचीत नहीं हो रही है, युद्ध हो रहा है। जहां बातचीत होती है वहां युद्ध नहीं होता है। बहुत सारी लाइफ की सिचुएशन ऐसी है जहां पर आप अगर बातचीत करेंगे, समझेंगे, तो बहुत सारे लड़ाई झगड़े खत्म हो सकते हैं और फायदे हो सकते हैं दोनों पार्टी को। रिलेशनशिप्स, पति पत्नी, भाई बहन, बाप बेटे, देवरानी जेठानी, बहुत सारे रिलेशन, पड़ोसी, रिश्तेदार। Dialogue is crucial for maintaining healthy and positive relationships. अगर आप रेगुलर बात करते हैं, खुलकर बात करते हैं, तो रिलेशनशिप बनी रहेगी, चाहे वो पर्सनल बात हो बात हो चाहे प्रोफेशनल बात हो। ओपन एंड ऑनेस्ट कम्युनिकेशन, खुलकर बात करनी चाहिए, तभी मुद्दा खत्म होगा। मेरा अनुभव ये रहा है अब तक कि बहुत सारे लोग आपसे बात नहीं करना चाहते, तो वहां समझ जाओ कि नहीं करना चाहते तो नहीं करना चाहते, बट आप भी तो कोशिश करो, आपको अपनी कोशिश जरूर करनी चाहिए। और कैसे कोशिश करनी है? असर्टिव होकर, ओपन, ईमानदारी से अपनी बात कही है। सामने वाले ने सुन ली तो बढ़िया है, भड़क गया तो फिर उसकी जिम्मेदारी, आपकी जिम्मेदारी नहीं है। हर चीज़ की जिम्मेदारी आपकी नहीं है भाई, ये भी समझ लो आप, राइट। तो बातचीत कीजिए, ट्रस्ट बढ़ाइए और अपने रिश्ते को मजबूत बनाइए बातचीत करके। बातचीत कीजिए, परिवार में बातचीत कीजिए। परिवार के बीच में बहुत सारे इश्यूज आ जाते हैं, भाइयों के बीच में झगड़े होने लगते हैं प्रॉपर्टी को लेके, यहाँ तक कि अंबानी फैमिली में भी झगड़ा हुआ है। तो अगर वहाँ पर भी खुल के सम्मान के साथ अगर बातचीत की जाए तो बहुत सारे मुद्दे परिवार के अंदर ही सॉल्व हो जाएंगे और उसके लिए कोर्ट नहीं जाना पड़ेगा। परिवार मजबूती के साथ खड़ा होगा। अब ऐसा नहीं है अंबानी भाइयों में बाद में कोई दिक्कत हुई है, बाद में मतलब साथ में आए लोग, बातचीत हुई है, सपोर्ट किया है। एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, सबसे बड़ी फैमिली है इंडिया की in terms of business, right. तो चर्चा कीजिए, बातचीत कीजिए, बातचीत नहीं होगी तो गड़बड़ हो जाएगी। वर्क एंड करियर, आप किसी भी कंपनी में काम कर रहे हैं, आपके मैनेजर से आपको बात करनी चाहिए रेगुलरली। कंपनीज की पॉलिसीज़ में लिखा होता है कि बात बात कीजिए, मंथ मंथ में एक बार मैनेजर बात करेगा, वन टू वन मीटिंग करेगा आपके साथ। अब वह कई बार ये होता है कि मैनेजर अपनी बातें बंदे पर थोप रहा होता है, एम्प्लॉय अपनी बातें मैनेजर पर थोप रहा होता है, दोनों एक दूसरे को समझ नहीं रहे होते हैं, यानी ओपन एंड ऑनेस्ट कम्युनिकेशन नहीं हो रहा होता है, राइट। पर वहाँ पर भी आपको प्रॉपर बातचीत करनी चाहिए और प्रॉपर बातचीत अगर आप करते हैं तो वहाँ पर कोलैबोरेशंस हो सकती हैं, बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती हैं, कंपनीज बहुत प्रोडक्टिव हो सकती हैं, एम्प्लॉयज़ की ज़िंदगी सुगम एकदम हैप्पी बन सकती है और एक दूसरे की उम्मीदों को समझ सकते हैं, मुद्दों को समझ सकते हैं। एक दूसरे की उम्मीद करने के लिए बातचीत, मदद करने के लिए बातचीत कीजिए, अपनी थोपने के लिए बात मत कीजिए। वन ओ वन तो हो रहा है, कंपनी ने कहा है कि हम अपने सारे एम्प्लॉयज़ के साथ वन ओ वन करते हैं, बट उस वन ओ वन में होता क्या है, मैनेजर कहता है your performance not up to mark. अब क्यों नहीं है अप टू द मार्क, क्या दिक्कत आई, उसको समझने की कोशिश कर भाई एज अ मैनेजर। नहीं, वो बस उसको पेलने जा रहा है <laughs> अंदर जाके बस ढंग से। तो that is not the right way. अगर आपको बड़े बड़े नेगोशिएशंस करने हैं तो कैसे हो जाएंगे, दिमाग में बैठे बैठे हो जाएंगे, पता नहीं वो कितने पैसे मांग लेगा, पता नहीं ये डील कितने फाइनल होगी, पता नहीं पता नहीं की कहानी करते रहोगे तो दिमाग में टेंशन बढ़ेगी, बीपी लो हाई हो जाएगा।
बात करो भाई, बात करो। हाँ जी, कितने रुपए में डील क्लोज करनी है, आपकी क्या इच्छा है, मैं इतने में दे सकता हूँ, तो बात करो भैया। बिजनेस डील करनी है, लीगल मैटर्स हैं, पर्सनल एग्रीमेंट्स हैं, productive dialogue is key to finding mutually beneficial solutions. भाई देखो, आप इतने की बात कर रहे हो, मैं इतने में कर सकता हूँ, इससे ज़्यादा मैं नहीं कर सकता। देख लो आप मार्केट में रिसर्च कर लो, तो नेगोशिएशन के लिए भी आपको बातचीत करनी पड़ेगी भाई। तो जमाने भर में दुनिया भर की बातचीत करनी पड़ेगी आपको। लड़ाई झगड़े बहुत होते हैं वहाँ पर। एंड में क्या होता था गाँव में? पंचायत। कोर्ट में क्या होती है? बातचीत। पंचायत में क्या होती है? बातचीत। बड़े बड़े सेमिनार्स, कॉन्फ्रेंसेज में क्या होती है? बातचीत। और जहाँ प्रॉपर तरीके से बातचीत होती है वहाँ पर लड़ाई झगड़े खत्म, वहाँ सब तरक्की कर रहे होते हैं। और जहाँ बातचीत नहीं होती वहाँ सब एक दूसरे को काटने के लिए दौड़ रहे होते हैं। भाई तुम मुझे सपोर्ट करो, मैं आपको सपोर्ट करूंगा, झगड़ा खत्म। एक कमरे में एक बार एक मैनेजर ने <clears throat> 20 लोगों की मीटिंग ली और 20 लोगों की मीटिंग में उसने 20 बैलून सबको दे दिया और बोला कि जिसका बैलून एंड तक बचेगा वो विनर हो जाएगा इस गेम में। और सब ने फिर सबके बैलून फोड़ने शुरू कर दिए। एक मिनट के अंदर सबके बैलून फूट गए, किसी का बैलून बचा ही नहीं। सब lose, all are the losers in the room. Manager ने कहा, भाई आप सब तो विनर हो सकते थे। सब लोग मैनेजर की तरफ देख रहे हैं, ऐसे कैसे? मैंने तो आपसे कहा ही नहीं कि आपको बैलून फोड़ना है। मैंने कहा था जिसका एंड तक बचेगा 2 मिनट के बाद तक, उसका वो विनर है। तो अगर आप एक दूसरे को, एक दूसरे का बैलून नहीं फोड़ते तो सब विनर हो जाते, बट आप तो एक दूसरे का बैलून फोड़ने लगे अपना बचाने के चक्कर में, दूसरे का फोड़ा अपना बचा नहीं। अगर एक भी नहीं फोड़ते तो 20 विनर्स होते इस रूम में, बट अभी क्या है, 20 लूजर्स। तो ये सोच भी है, आप सब लोगों को सपोर्ट कीजिए, झगड़े नहीं होंगे और वो भी ग्रो करेंगे और आप भी ग्रो करोगे। डिसीजन मेकिंग, अगर कोई निर्णय लेना है, कॉलोनीज में मीटिंग होती है, बड़े-बड़े, अ, राष्ट्रों के बीच में मीटिंग होती है, बड़ी-बड़ी कंपनीज के बीच में मीटिंग होती है, बड़ी-बड़ी डील्स होती हैं, वहाँ निर्णय पर पहुंचा जाता है। कैसे पहुंचा जाता है भाई? बातचीत से। बातचीत होती है वहाँ पर। Dialogue allows individuals to gather different perspectives and information to make informed decisions. तेरी बात सुनी, मेरी सुनी, सबकी सुनी, तो उन सबको एक डब्बे में डाल के कंसीडर किया। Group discussions, meetings can be platform for sharing ideas, brainstorming, सबकी सुनो, पता नहीं कौन दे दे बिलियन डॉलर आइडिया, बिलियन नहीं तो मिलियन डॉलर तो दे ही सकता है। पर्सनल ग्रोथ, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है personal growth. Engaging in a dialogue with one self, खुद के साथ बातचीत कीजिए, आइदर थ्रू सेल्फ रिफ्लेक्शन, सोचिए, और जर्नलिंग, डायरी में लिख डालिए, आज मैंने ये किया, ये किया, ये किया, ये गलती की, अच्छा किया, ये गलती की, अच्छी किया, can lead to personal growth. और लीड वीड नहीं, अगर आप डायरी लिखते हैं, जर्नल लिखते हैं, तो आपका जीवन 1000 गुना इंप्रूवमेंट करता है, 1000 टाइम्स।
सेल्फ अवेयरनेस आपको पता होता है मैं कौन से खेत की मूली हूँ, क्या दम है मेरे अंदर, क्या गलतियाँ कर रहा हूँ। आपको अपने विचारों के बारे में गहराई से परख होती है, अपनी भावनाओं को आप समझते हैं। आप ईमानदारी से कमेंट करके बताइए क्या आप अपने आप को समझते हैं। एजुकेशन, अगर शिक्षा हमें देनी है तो वहाँ भी बातचीत करनी पड़ेगी। बिना बातचीत के कैसे शिक्षा दोगे भाई? आपको एक टीचर को, स्टूडेंट को बात तो करनी पड़ेगी ना। टीचर को स्टूडेंट समझे, टीचर स्टूडेंट को समझे, स्टूडेंट टीचर को समझे, विचारों का आदान प्रदान हो बुरा माने बगैर। और टीचर कहता है हाँ ऐसे ही होता है, चलो अपना काम करो, तो वो थोप रहा है, इम्पोजिंग कर रहा है अपने थॉट्स को, right. Don't impose, try to understand, try to share the information, try to help. Community and social issues, समाज में बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं, बट अगर वहाँ भी बातचीत की जाए कम्युनिटीज़ एंड सोसाइटीज़ में तो बहुत सकारात्मक परिवर्तन आ चुका है, आ सकता है। मैं एक छोटी सी कॉलोनी में रहता हूँ, वहाँ पर कोई भी जो स्टैंडर्ड्स हैं हाउसिंग डेवलपमेंट के फॉलो नहीं होते, कोई किसी से बात ही नहीं करता, सबको अपने अपने ईगो है। कोई दो फीट ऊपर बना रहा है कंस्ट्रक्शन, कोई दो फीट नीचे कर रहा है, किसी की नाली ऊपर है, किसी की नाली नीचे है, कहीं पानी भरा हुआ है, कीचड़ भरी हुई है। तो ये सबकी सोसाइटीज़ में होता है। क्यों? प्रॉपर बैठ के प्लानिंग नहीं होती, बातचीत नहीं होती, कोई किसी की सुनने को तैयार ही नहीं है। बट इस स्थिति को हमें चेंज करना है। We have to talk, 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 talk. International diplomacy, international तो बहुत बड़े बड़े बवाल हैं, जैसे कि इसराइल और हमास का भी बवाल हमने देखा है। तो diplomatic dialogue between nations can prevent conflicts. Proper अगर बातचीत होती इन हमास और इसराइल के बीच में, बातचीत नहीं हुई, डराया धमकाया गया, अटैक किए गए, इस तरीके से काम हुआ। बट आ, बात की जाए कि हम आपकी कैसे हेल्प कर सकते हैं, आप हमारी कैसे हेल्प कर सकते हो। जैसे बहुत सारे कंट्रीज़ में ग्रोथ ओरिएंटेड डिस्कशंस होते हैं, यूरोप के नेशंस में होते हैं, साउथ ईस्ट के नेशंस में भी होते हैं, अमेरिका के साथ और देशों के भी होते हैं। तो बड़े बड़े डिस्कशंस होने के बाद बड़े बड़े एग्रीमेंट किए जाते हैं, डिप्लोमेटिक रिलेशंस को जो है डेवलप किया जाता है एक दूसरे के फ़ायदे के लिए। बट ये फ़ायदे कभी होते हैं जब बातचीत होती है। वहाँ के Diplomats आते हैं, यहाँ के Diplomats जाते हैं, हम वहाँ जाते हैं, वो यहाँ आते हैं, डिप्लोमेटिक डिस्कशंस होते हैं, बड़े बड़े डिस्कशंस होते हैं। हमारी कंपनीज के सीईओ, उनकी कंपनीज के सीईओ मिलते हैं, कोलैबोरेशंस होते हैं, करोड़ों करोड़ों डॉलर्स की डील्स हो जाती हैं। कैसे होती है भाई? बातचीत से। ओके, तो बात कीजिए। अगर आपको स्वस्थ रहना है और संपन्न रहना है, डॉक्टर के साथ भी तो बातचीत करनी पड़ेगी, आपको बताना पड़ेगा कि मामला क्या है भाई, मुझे कितने बजे दर्द हुआ, कितने बजे उल्टी आई, कितने बजे जी मिचलाया, सारी स्थिति आपको डॉक्टर को बतानी पड़ेगी। आप डॉक्टर के पास जाके बैठ गए, मैं बीमार हूँ, तो थोड़ी डॉक्टर को समझ में आ जाएगा कि क्या बीमार हैं आप। और सब कुछ मशीनें चेक नहीं करती है। आप बताओगे अपने क्या, कब, कैसे हुआ, तो डॉक्टर को समझ में आएगा और फिर वो दवाई आपको अच्छे से दे पाएगा। देख पा रहे हैं बातचीत की कितनी जगह ज़रूरत है। पर्सनल कॉन्फ्लिक्ट्स एंड डिस्प्यूट्स, यहाँ पर भी बातचीत की ज़रूरत पड़ती है। पड़ोसी के साथ झगड़ा हो गया, दोस्त के साथ झगड़ा हो गया, साथी कलीग के साथ दिक्कत आ रही है आपको, तो यहाँ पर भी अगर आप बैठ के बातचीत करोगे तो इशू रिजॉल्व हो जाएगा। यार उसकी अपनी लाइफ है, आपको अपनी लाइफ है। अगर बात नहीं करोगे तो एक दूसरे के प्रति नेगेटिव भावनाएं बढ़ती रहेंगी। और आप साधु महात्मा टाइप के हो तो लड़ाई झगड़ा पहली बार होता ही नहीं, हुआ है तो आप साधु महात्मा तो हो नहीं, तो अगर बातचीत कर लोगे तो स्थिति बेटर हो जाएगी। इतनी सारी सिचुएशन मैंने आपके साथ डिस्कस की कि जहाँ पर बातचीत से ही बात बनती है और जहाँ बातचीत से बात नहीं बनती वहाँ पर शांत रहना चाहिए, वेट करना चाहिए कि कब अच्छे से बातचीत की जा सकती है जिससे कि समझदारी बढ़े, झगड़े खत्म हो, इन्फॉर्म्ड डिसीजंस लिए जा सकें, पॉजिटिव रिलेशनशिप्स को बिल्ड किया जा सके। Effective communication is often the key to progress. बातचीत अगर करते हैं तो संपन्नता, सफलता आपके कदम चूमेगी। पॉजिटिव रहिए, हमेशा खुश रहिए। और अगर आप डिजिटल स्किल सीखना चाहते हैं, पावरफुल तरीके से पैसिव इनकम के बहुत सारे तरीके सीखना चाहते हैं और पैसिव इनकम तैयार करना चाहते हैं, तो आप हमारे स्कूल करियर बिल्डिंग स्कूल से जुड़ सकते हैं। मैं आपकी मदद करना चाहता हूँ, पैसे कमाने के बहुत सारे तरीके आपको सिखाना चाहता हूँ। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, ज्वाइन कीजिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।